पपू यादफ को लेकर के लगतार कयास लगाए जा रहे थे कि कॉंग्रेस में विले होगी पपू यादफ की जनादिकार पाटी और अब एक खत सामने आया है उस खत को हम आपको दिखाते हैं जहाँ पर बिहार कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्षम मदन मुहंजा ने एक चिठी लिखी है और यह चिठी है पपू यादफ के नाम आप अपने स्क्रीन पर उस चिठी को देख रहे हैं इसमें मदन मुहंजा लिख रहे हैं आदर निये पपू जी आपको ग्यात होगा कि बिहार में दो विधानसभा छेत्र कुशेश्वरस्थान और तारापूर में उपचुनाव तीस तारिक को होने जा रहा है आपको इस संदर्व में पार्टी के मानिये बिहार प्रभारी भक्त चरंदास जी से बात हो चुकी है सभी कॉंग्रेस जनों की इच्छा है कि हम लोग आपस में मिल जूर कर कॉंग्रेस के प्रत्याशी को जिताने के लिए काम क करें अता आपसे आगरा है कि दोनों विधानसभा छेत्र में कॉंग्रेस पार्टी के प्रत्याशी अतिरेक कुमार और राजेश कुमार मिश्रा को विजह बनाने के लिए अपने दल का पूर्ण समर्थन एवं सहयोग देना चाहेंगे तो यह चिठी आपने दिखा कि सरीके से बिहार के प्रदेश अध्यक्ष हैं मदन मोहंजा उन्होंने सीधे तोर पर मदद जो है वो पपूयादफ से मांगी है और इस चिठी में लिखा गया है कि भक्त चरंदास से आपकी बात हो चुकी है तो जो कया से लगाये जा रहे थे कि पपूयादफ की जनाधिकार चरंदास ने पपूयादफ से मांगा है ये साफ संकेथ दे रहा है कि आने वाले समय में पपूयादफ कॉंगरेस का दामन ठाम लेंगे यानि कि बिहार की सियासद में बड़ा अलट फेर होगा एक तरफ कन्यायक उमार होंगे कॉंगरेस में तो वहीं उनके साथ कि किस सरीके से पप्पू यादव अब मन बना चुके हैं कि वो कॉंग्रेस के साथ अपनी पार्टी का विले कर देंगे लंबे समय से यह चर्चा थी कि कॉंग्रेस में शामिल हो जाएंगे पप्पू यादव और अब इस लेटर के बाद से सब कुछ हसाफ हो गया है कि अंजहाने कि वो अपनी पार्टी का समर्थन दे और उनके समर्थन में चुनाव प्रचार जो है वो करने के लिए कुशेश्वर अथान और तारापूर जाएं तो अब साफ साफ हो चुका है सब कुछ की पप्पू यादव कॉंग्रेस के हो जाएंगे और जो बात कही जा रही थी कि आने वाले समय में कॉंग्रेस और आरगेडी का गडबंधन जो है वो भी पूरे तरीके से तूट जाएगा तो ये लेटर जो है वो साफ बयान करता है कि ऐसा भी हो सकता है कि उप्पू यादव कॉंग्रेस में शामिल होंगे और उसके बाद से आरगेडी और मदद मांगी है मदन मुहंचा ने अब देखना यह होगा कि उप्चुनाव के परिणाम के बाद से क्या पपू कॉंग्रेसी हो जाएंगे पपू कनहिया मिलकर के बिहार में कॉंग्रेस का दामन ठाम लेंगे और कॉंग्रेस को फिर से बुलंदियों पर पहुंचा करेंगे या फिर नहीं आप बने रहें हिंट लाइन्स प्यार के साथ